नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और मेरे चैनल पर अपका स्वागत है दोस्तों आज बात करेंगे नेट्फिक्स की सीरीज हीरा मंडी के बारे में और इसके क्रेटर डारेक्टर है संजे लीला भनसाली और ये series बहुत पहले से ही बहुत चर्चित रही है जब इसकी announcement हुई थी और ये बताया गया था कि संजे लिला भनसाली Netflix के लिए एक series बना रहे है बड़े पैमाने पर बना रहे है और ये एक ऐसा project है जिस पर वो कई सालों से काम करना चाह रहे थे तब ही से इस series को लेकर के excitement है और इसकी बहुत ज़्यादा चर्चा है और अब जब ये series release हो चुकी है तब आज की इस video में हम ये देखेंगे कि क्या जो उमीदे हैं संजे लिला भनसाली के एक बड़े project से वो पूरी हुई है या नहीं हुई है ये series कैसी बन पड़ी है इस पर हम बात करेंगे लेकिन दोस्तों review की शुरुआत करने से पहले एक request आप से कि यदि आप ते अब तक मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो जरूर ही कर लिजेगा क्योंकि वेव series और movies के review के साथ साथ आपको यहां मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी और ये series की कहानी भी टुक्रो टुक्रो में हमारे सामने पहले ही आ चुकी है ये कहानी है लाहौर की और लाहौर की हीरा मंडी की हीरा मंडी जो है वो तवाइवों का एक अड़ा है बहुत सारे कोठे हैं वहाँ पर और इन बड़ी-बड़ी आलिशान हवेलियों में बहुत गहरे राज भी छिपे हैं यहां अदावत भी है यहां मुहबत भी है साजिशे भी है और एक दूसरे से प्रतियस्पर्धा भी है यह वो गलिया है जहां बड़े-बड़े नवाव और राजे-महराजे आते हैं अपनी दौलत लुटाते हैं और यह वो वक्त है जब देश में आजादी की लड़ाई जोर पकड़ रही थी और देश का कोई भी कोना इससे अच्छूता नहीं था समाज का हर वर्ग लड़ाई की इस लड़ाई में स्वतंता की लड़ाई में अपनी आहूती देना चाहता था अपना योगदान देना चाहता था और ऐसे में हीरा मंडी तक भी स्वतंता संग्राम की आच पहुँच रही थी तो यह जो कालखंड है इस कहानी का वो आजादी से पहले का है और यहां हीरा मंडी और आजादी और शहर और देश की बहुत सारी बाते आपको देखने को मिलेगी और यहां जो कहानी है उसमें एक कतल भी है तो थोड़ा इसमें कुछ पेचोखं भी आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों यह जो सीरीज है इसको संजे लीला भंसाली दे मुझे लगता है कि बहुत ही दिल से बनाया है और देखिया कि हर जगह उनका योगदान है अब वो क्रियेटर भी है वो डारेक संजे अपने हाथों से इस सीरीज को सवार लेना चाहते हैं और वैसा ही बनाना चाहते हैं जैसा वो सोच रहे थे और दोस्तों जब आप इस सीरीज को देखना शुरू करते हैं तो आपकी आँखें फटी रह जाती है यह जो सीरीज है यह देखने में इतनी खूब सूरत है यहां एक एक द्रिश से एक एक सेट इतना भव्य है आलिशान है रंगीन है और चमकदार है कि आपकी आखें एकदम स्क्रीन से चिपकी रह जाती है और कई बार तारीफ के शब्द आपके मुझ से निकलते हैं इसके अलावा जो यहां कलाकार है वो एक से बढ़कर एक बेहद है और जिस तरह से यहां चीजों को रखा गया है चाये वो किसी कमरे का परदा हो या कमरे का धर्वाजा इतनी खूसूरती से इतनी नफासत से इतनी बारीकी से पेश किया गया है कि देख करके मन खुश हो जाता है तो यह सीरीज सुरू से ही अपने सम्मोहन में अपने आकर में आपको बांध लेती है और इसके साथ ही एक कहानी चलती है तो यह जो कहानी है इसकी शुरुवात के जो एपिसोड में आप देखते हैं कि करेक्टर्स हमारे सामने आते हैं कुछ अलग-अलग करेक्टर्स और फिर धीरे-धीरे हम उन करेक्टर्स के साथ उन कहानियों में आगे बढ़ जाते हैं तो यहां आपको एक प्रेम की कहानी भी दिखेगी कि मतलब तवाइफों की बन्ना मस्ती में एक प्रेम का अंकुर फूट रहा है और वो जो प्रेम है वो एक इनोसेंट टाइप का प्रेम है एक मासूम सा प्यार है देखे आपको अच्छा लगता है औ मैंस भी है और संजे लीला भनसाली का कोई भी प्रोजेक्ट आप देख लीजे चाहे वो देवदास हो या कोई भी फिल्म हो उसमें म्यूजिक हमेंसा अच्छा होता है तो यह रिकार्ड इन्होंने यहां भी कायम रखा है यहां जवरदस्त म्यूजिक आपको सुनने को मिल देखने के बाद भी आप बार बार सुनना चाहेंगे लेकिन दोस्तों इतनी सारी अच्छी अच्छी चीजों के साथ थोड़ी बहुत कमी इस सीरीज में है जरूर अब देखिए कि यह कहानी जब धीरे से आगे बढ़ती है तो स्लो हो जाती है थोड़ा सा इसको जहलना थो थोड़ा सा मुश्किल काम होता है दूसरा कि यहां कुछ चीजे कन्विनियंस के हिसाब से कर दी गई है जैसे सुनाची सिना का जो करेक्टर है वो मनीशा कोईराले के करेक्टर को थोड़ा सा ट्रवल में डालता है लेकिन फिर एक नवाव साब आ जाते हैं और बहुत सारे क्लू उसको अचानक ही पकड़ा देते हैं या फिर ऐसी बहुत चीजे आप देखेंगे जैसे कोट का एक दृष से है वो दृष से उतना जमता नहीं है इसके अलावा दोस्तों यहां जो देशभक्दी की बात रखी गई है अब अधिती राव हैदरी का जो करदार है विब वो स्वतनता संग्राम आंदोलन से हमेशा से जूरी रही है उसमें वो अपना कांट्रिबुशन दे रही है तो उनकी बात तो ठीक है लेकिन बाद में हम देखते हैं कि हीरा मंडी की सैकडों महिलाएं अचानक ही देशभक्द हो जाती है तो एक थाट यह आता है कि भाई अ है मैंने कहा कि अपने जादूई आकरशन से आपको बांद करके रखेगी और इसमें बहुत बड़ा योगदान कलाकारों का भी है अब देखिए मनीशा कोईराला का जो किरदार है और जिस तरीके से उन्होंने निभाया है ऐसा लगता है कि उन्होंने उस किरदार में अपन आप सुनाक्षी सिनहा को देखते हैं अधिती राव हैदरी है संजीदा शेख है और फिर आप यहां देखते हैं रीचा चड़ा को आप यहां देखते हैं शमीन सहगल को तो यह सब अपनी जगहों पर अच्छी है इसके अलावा यहां फरीदा जलाल आपको दिखती है या फिर शेखर सुमन है शेखर सुमन के बेटे भी थोड़ी दिर के लिए दिखते हैं और शेखर सुमन को जितना भी जो रोल मिला है उन्होंने बहुत अच्छे धंसे किया है ताहा शाह है यहां और फिर फरवीन खान है दूसरे बहुत सारे कलाकार है तो कलाकारों ने अपने काम अच्छे धंग से किया है एडिटिंग की गुंजाइश जरूर यहाँ थोड़ी थी लेकिन जो बाकी टेक्निकल एस्पेक्ट है चाहे वो आप कैमरा वर्क देख लीजे चाहे म्यूजिक चाहे बैकराउंड स्कोर वो सब ही कमाल का है तो दोस्तों थोड़ी बहुत कम्यों को अगर आप करें तो ये एक बहतरीन सीरीज कही जा सकती है देखने में मज़ेदार है और एक ऐसी सीरीज है जिसको आप बाद में भी याद रख सकते हैं संजे लिला भनसाली की ये सीरीज है और हर डिपार्टमेंट पर उनकी छाप जरूर ही दिखती है एक साफ सुतरी सीरीज है आठ एपिसोड है करीब 45-50 मेट के आस पास के और यहां कुछ मैच्चोर थीम जरूर है लेकिन कोई ऐसा दृष्ट नहीं जो अकवर्ड हो और कोई भाषा ऐसी खराव इस्तेमाल नहीं की गई है तो मैं तो कहूंगा कि आप इस सीरीज को जरूर ही देखिए एक अलग तरह का एक्सपीरियंस है एक भव्वे एक खुबसूरत एक आलिशान सीरीज आप इसको कह सकते है और जो मेरी रेटिंग है वो है पाच में से चार की तो दोस्तों आज बस इतनी बात आपको यह रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताईएगा और आपने अगर यह सीरीज देखिए तो भी मुझे बताईएगा आपको कैसे लगा धन्यवाद